T20 World Cup 2021 में रोहिस सर्मा का बल्ला भले ही नहीं चला हो महर उसके बाद भी दोस्तों निजलन्डे खिलाब दूसरे T20 मुकाबले में खेलते हुए रोहिस सर्मा ने यूनिबर्स बॉस क्रिस गेल का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है दोस्तो अब भी जाना चाहते हो क्रिस गेल का कौन सा वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है रोहिस सर्मा हिटमेन ने तो जो इडिये को एक लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बहले हैं और लुटी वेकेसन पर क्लिक करना बुलकु न भूले चैनल आपको बताते हैं कि रोहिस सर्मा ने कैसे यूनिवर्स बॉस क्रिस गेल का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है दोस्तो क्रिस गेल के नाम सबसे ज़्यादा एक पारी में चक्के लगाने का रिकॉर्ड था जिसको रोईस सर्मा ने राची में खेलते हुए लगातार एक पारी में पांच छक्के लगा के तोड़ दिया दोस्त कर दिया दोस्तो रोईस सर्मा के नाम बतोर कप्तान एक पारी में T20 इंटरनेशन में पांच छक्के लगाने का वर्ल्ड रेकॉर्ड बन चुका है दोस्तो पांच छक्के लगाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड आज तक किसी भी कप्तान के नाम नहीं है और जैसे ही पांच छक्के लगाए रोईस सर्मा ने इंगलाइन के इयन मॉर्गन जो कप्तान है उनकी बराबरी भी कर ली T20 International में सबसे ज़्यादा छक्के क्रिस गेल ने लगाए हैं 499 पारियों में 553 छक्के जड़े हैं तो वहीं पाकिस्तान के साइद अफरीदी ने 476 छक्के जड़े हैं 478 पारियों में और वहीं रोईस सर्मा सबसे तेज 450 छक्के लगाने वाले एक मातर खिलाली बन चुके हैं इन्होंने ये कारनामा मातर 404 पारियों में करके दिखा दिया है